नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे चैनल पे स्वागत है। आज के वीडियो में मैं icdeol से रिलेटेड एडमिशन से रिलेटेड वीडियो डालने जा रहा हूँ। मैं पहले भी वीडियो डाल चुका हूँ कि जो इनका एडमिशन सेशन है वो स्टार्ट हो चुका है, जो नेक्स्ट ईयर की फ़ीस है वो भी कंटिन्यू हो चुकी है। तो मैं बार बार बोलता हूँ कि आप यहाँ पे इसको, इस वेबसाइट को बार बार हफ्ते में एक बार विजिट करते रहें। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे pay online admission fees for all icdeol students in various courses, और यहाँ पे इनको एक्सटेंशन भी दी गई थी, पहले 10 मार्च के लिए ये रखी गई थी डेट। आप यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे regarding extension for continuation fees और बी ए बी कॉम के लिए जो कंटिन्यूशन फ़ीस की उसकी एक्सटेंशन कर दी गई है। साथ में आप ये देख सकते हैं कि जो सेकंड ईयर के examination फॉर्म है वो भरे जा रहे हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं click click here to apply for B A B com second और third year annual system for session eighteen nineteen और जून नाइनटीन ट्वेंटी और जैन ट्वेंटी के भरे जा रहे हैं, सिर्फ जून नाइनटीन ट्वेंटी के लिए भरे जा रहे हैं सेकेंड ईयर के फॉर्म। ठीक है, तो इसमें आप देख सकते हैं जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके पास, सॉरी, आपने इस पर क्लिक कर देना है तो आपके पास स्टूडेंट पोर्टल खुल के आ जाएगा। तो जैसे ही आपके पास स्टूडेंट पोर्टल खुल के आता है उसमें आपने यूजी पे क्लिक करके, यूजी पीजी दोनों होंगे वहाँ पे, यूजी पे क्लिक करके अपनी जो आईडी है और पासवर्ड है वो डाल के लॉगिन हो जाना है यहाँ पे। तो जैसे आप लॉगिन हो जाते हैं उसके बाद आपको इस तरह से इंटरफेस दिखेगा। तो पहले तो आपने क्या करना है, यहाँ पे जाके इस पर जैसे क्रोम ब्राउज़र यूज़ कर रहे हैं आप, तो यहाँ पे जाके जो आपको यहाँ पे ये दिख रहा है थ्री डॉट्स पे क्लिक करने के बाद डेस्कटॉप साइट्स पे टिक कर देना है। इस पर आप क्लिक करोगे तो ये टिक हो जाएगा। जाना कहाँ है, इन थ्री डॉट्स पे जाके। तो जैसे आप करोगे उसके बाद लॉगिन करना है दोबारा से, आपके पास इस तरह से इंटरफेस दिख जाएगा। और आपको क्या करना है, यहाँ पे इस पर क्लिक करना है, एग्ज़ाम अप्लाई फॉर एग्ज़ाम्स पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके एग्ज़ाम डिटेल्स खुल के आ जाएंगी। वहाँ पे आपने क्लिक करना है फ्रेश और सेकंड ईयर अप्लाई करके नेक्स्ट कर देना है। और उसके बाद आपने जो भी सब्जेक्ट है, दो आपने जो सब्जेक्ट रखे हैं उसमें से, जैसे मान लो आपने हिंदी हिस्ट्री रखी हुई है तो दो हिंदी के दो हिस्ट्री के एग्ज़ाम्स सेलेक्ट कर लेने हैं। वहाँ पे दो पेपर हिंदी के, दो हिस्ट्री के, या हिंदी पोल साइंस रखी है या हिंदी जो भी रखे हैं, जो भी आपके दो सब्जेक्ट है उसमें से दो दो पेपर उनके यूज़ कर लेने हैं। और स्किल डेवलपमेंट्स में से दो पेपर चूज़ करने हैं और कंपलसरी कोर में से भी दो पेपर आपको चूज़ करने होंगे। तो टोटल आपके एट पेपर हो जाएंगे इसमें। दोबारा से बोल देता हूँ मैं कि आपके दो दो पेपर जो होंगे वो कंपलसरी दो दो जो होंगे, जो सब्जेक्ट आपने चूज़ किए हैं उनमें से आएंगे। जैसे हिंदी के दो आ जाएंगे और पोल साइंस रखी है तो दो पोल साइंस के पेपर सेलेक्ट करने होंगे आपको, और दो आपको स्किल डेवलपमेंट के करने होंगे सेलेक्ट, और उसके बाद दो आपको करने हैं कोर कंपलसरी के जो पेपर हैं वो सिलेक्ट करने हैं। और उनको सिलेक्ट करने के बाद सेव कर देना है और नेक्स्ट कर देना है आपने। जैसे आप नेक्स्ट करेंगे तो आपके पास फॉर्म खुल के आ जाएगा।
जैसे ही उस फॉर्म में आप डिटेल्स देख सकते हैं, आपके जो पेपर सेलेक्ट हुए होंगे उनको आप सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद जाके आपने नेक्स्ट करना है और नेक्स्ट करने के बाद आपके पास फॉर्म आ जाएगा। फॉर्म को आपने एक बार देख लेना है कि आपकी जो डिटेल है वो पूरी ठीक है, नहीं है ठीक तो आप बैक और एडिट पे जाके उसको एडिट कर सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आपकी ओके है तो आप उसको कंटिन्यू पे क्लिक करके नेक्स्ट पे क्लिक करके अपनी फ़ीस पे कर सकते हैं, जो कि आपकी डिफरेंट फ़ीस रहेगी according to category and according to gender, मतलब मेल और फीमेल के लिए लग रहती है वो। तो उसके अकॉर्डिंग आपने फ़ीस पे करनी है और जैसे आप फ़ीस पे करेंगे तो आपके पास एक फॉर्म प्रिंट आएगा, उसको आपने क्या करना है, डिपार्टमेंट को, सॉरी यूनिवर्सिटी को सेंड कर देना है उसका प्रिंट लेके। तो इस तरह से आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर फिर भी आपको नहीं पता चलता है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, मैं आपको फुल हेल्प प्रोवाइड करवा दूंगा regarding to fill the examination form. तो ये था आज का वीडियो। इस तरह के वीडियो अपडेट्स के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि आपको मेरे अपकमिंग वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you.